जय हिंद साथियों, भारतीय अर्थव्यवस्था की सीरीज में आज एक हम महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ेंगे जो आपके परीक्षा के लिए काफ़ी उपयोगी है और यूँ कहें यहाँ से आपके परीक्षा में सीधे सीधे सवाल पूछे जाते हैं। भारतीय अर्थव्यवस्था की जो थियरी का सेशन है, इसमें कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक में आज है आर्थिक नियोजन। आप इसे कह सकते हैं पंचवर्षीय योजना है। अगर पंचवर्षीय योजनाओं की अगर हम बात करें तो परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही ज़्यादा अहम, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लोग इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। जहां जरूरत लगे आप इस वीडियो को स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा या जहां जरूरत पड़े आप वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं अपने मित्रों को, लेकिन कॉपी कलम के साथ बने रहिएगा। अगर साथ ही साथ अगर नोट्स बनाते चलेंगे तो इस वीडियो की जो महत्व और बढ़ जाएगी, क्योंकि आपके पास खुद का अपना नोट्स भी तैयार हो जाएगा और ये वीडियो सेशन भी पूरा तैयार हो जाएगा। चलिए इस सेशन को हम आपके साथ बने रहेंगे। आर्थिक आयोजन क्या था, वैसे मैं आपसे सवाल पूछूंगा कि जो पंचवर्षीय योजना था, इस पंचवर्षीय योजना की क्या उद्देश्य था? आप अगर भारत के पहले प्रधानमंत्री होते तो पंचवर्षीय योजना को कैसे डिजाइन करते हैं? इसका जवाब इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करके दीजिएगा। भारत में अगर आर्थिक आयोजन संबंधित प्रस्ताव सबसे पहले 1934 में विश्वेश्वरैया की जो पुस्तक थी प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया में आई थी। जी हाँ, 1934 में जो विश्वेश्वरैया की पुस्तक थी प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया में आई थी। कब? 1934 में। ये इंपॉर्टेंट लाइन है, यहाँ से आपके परीक्षा में प्रीवियस सवाल पूछ चुका गया है और ये थ्योरी का सेशन है और आपके सिलेबस के आधार पर टॉपिक है। 1929 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में राष्ट्रीय नियोजन समिति का भी गठन किया था। कब? 1938 में। अगर हम बात करें 1944 में बंबई के 8 उद्योगपतियों द्वारा बम्बे प्लान प्रस्तुत किया गया। कौन सा? बम्बे प्लान प्रस्तुत किया गया। अगर हम बात करें कि बम्बे प्लान में 15 वर्षीय पुत्र वध योजना थे। बम्बे प्लान के सूत्रधार सर आर्देशिर दलाल थे। एक एक करके हम चलते हैं, आगे भी बात करते हैं। 1944 में भारत सरकार ने नियोजन एवं विकास विभाग नामक नया विभाग खोला। माने 1944 में भारत सरकार ने नियोजन एवं विकास विभाग नाम का एक नया विभाग खोला। इसी वर्ष श्री मन्नारायण ने गांधीवादी योजना बनाई। यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है, यह दोनों लाइन आपके लिए। आप चाहें तो इसके स्क्रीनशॉट रख लें। ऐसा क्लास खत्म होने के बाद इसकी जो PDF है E-Learning with Durgesh के टेलीग्राम पर और E-Learning with Durgesh के ऐप पर आपको पूरा मिल जाएगा। अगर हम बात करें आगे कि 1945 में MN राय ने जन योजना बनाई। कौन सी योजना बनाई? जन योजना बनाई। 1950 में जयप्रकाश नारायण ने सर्वोदय योजना के प्रकाशित की। पूछा जाता है सर्वोदय योजना कब और किसने प्रकाशित की? तो 1950 में जयप्रकाश नारायण ने। अगर हम बात करें प्रथम योजना आयोग के अध्यक्ष प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू एवं उपाध्यक्ष गुलजारीलाल नंदा। मतलब प्रथम योजना आयोग के जो अध्यक्ष थे वो प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी थे और उपाध्यक्ष गुलजारीलाल नंदा जी थे। यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, यहाँ से परीक्षा में सवाल पूछा जाता है। 15 अगस्त 2014 को योजना आयोग को समाप्त कर दिया गया। अब जब समाप्त कर दिया गया 15 अगस्त 2014 को, इस योजना आयोग का नाम क्या रखा गया? देख लीजिए, यूपीएस चालू है तो आप लोग ध्यान से इसको देख लीजिएगा। और यूपीएस की लाइट चालू है ना, तो यहाँ पर हम देखा कि 15 अगस्त 2014 को योजना आयोग का नाम समाप्त कर दिया गया। इसका नया नाम क्या रखा गया, यह मेरा आपसे सवाल है और आगे हम इसका जवाब भी देंगे, लेकिन मैं चाहूंगा इस सवाल का जवाब कमेंट सेक्शन में कमेंट करते साथ देते रहिए और आगे भी बढ़ते रहिए। भारत में अब तक 12 पंचवर्षीय योजनाएं लागू किया जाए। अगर भारत की बात किया जाए तो अब तक कुल 12 पंचवर्षीय योजनाएं जो हैं वो लागू की जा चुकी हैं। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, अहम है। अगर आप चाहें इसे लिख सकते हैं, वैसे आपकी मर्जी है। 12वीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल कब से कब था, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और पहली पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल कब से लेकर कब तक रहा। वैसे हम इस वीडियो के सेशन में हर एक बिंदु, हर एक पॉइंट पर विश्लेषण करेंगे और इसके सभी बातों पर, तथ्यों पर एक एक करके प्रकाश भी डालेंगे। अगर हम आगे बात करें कि प्रथम पंचवर्षीय योजना, जी हाँ, ये 1951 से 56 तक थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पहला ही प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछ लिया जाता है। और मैं आपको बताऊं, इस वीडियो के अंत तक आप लोग बने रहेगा और टेलीग्राम पर आप दुर्गेश सर सर्च करके E-Learning with Durgesh से जुड़े जुड़े जितने भी साथी मित्र इस वीडियो को देख रहे हैं वे टेलीग्राम पर दुर्गेश सर सर्च करके E-Learning with Durgesh से जुड़ सकते हैं। अगर हम बात करें कि प्रथम पंचवर्षीय योजना जो थी, यह योजना हेराडोमर मॉडल पर आधारित थी, तो यह इंपॉर्टेंट होगा, यह भी आपकी परीक्षा में पूछ लिया जाता है। इसमें कृषि, प्रोडक्शन, सिंचाई, मूल्य स्थिरता, बिजली, परिवहन के सुधार पर सबसे ज़्यादा जोर दिया गया। यह योजना सफल साबित हुई क्योंकि इस योजना के कारण कृषि उत्पादन में 3.6% की दर से जो बढ़ोतरी हुई थी। भाखड़ा नागर नगर जो है नागर है, भाखड़ा नागर बांध, हीराकुंड, मेदूर बांध, मेटूर बांध जो था प्रमुख बांध परियोजना इस योजना अवधि के दौरान शुरू की गई थी। यह भी आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, यहाँ से सवाल परीक्षा में पूछा जाता है। इस योजना की अवधि के अंत में 1956 में 5 भारतीय प्रौद्योगिकी संस्था IIT शुरू की गई थी। IIT ये भी इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, शुरू किए गए थे। सामुदायिक विकास योजना भी शुरू की गई थी प्रथम पंचवर्षीय योजना में। तो शॉर्ट में हमने इसको पूरा पढ़ लिया जो आपके सिलेबस में है, जहां से आपके परीक्षा में सवाल पूछे जाते हैं। उम्मीद करते हैं इससे बाहर आपके परीक्षा में सवाल नहीं पूछे जाएंगे, लेकिन आप लोग जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं वे सभी साथी इसके अंत तक कॉपी कलम के साथ बने रहेंगे और इस सेशन को भी पूरा पूरा पढ़ते रहेंगे। हम आगे बढ़ते हैं, आओ इसके आगे भी पढ़ेंगे। आगे है द्वितीय पंचवर्षीय योजना, जिसका जो कार्यकाल था ये 1956 से 51, पहला जो था वो 1951 से 56, ये 56 से 61 तक था, ठीक है, 51 से 56 था, ये 56 से 61 तक का। ये भी 5 वर्ष का, या ये 5 वर्ष का प्लान होता था, इसलिए इसे पंचवर्षीय योजना के नाम से भी जानते हैं। यह योजना महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। यह भी इंपॉर्टेंट पूछा जाता है किस पर यह आधारित थी। इस योजना में औद्योगिक उत्पादों और तेजी से औद्योगिकरण के घरेलू उत्पादन पर जोर दिया। इसमें भिलाई, दुर्गापुर, राउरकेला इस्पात संयंत्र की शुरुआत इस योजना के तहत हुई, मतलब द्वितीय पंचवर्षीय योजना के तहत हुई। इस विकास का जो यह योजना था, इसमें जो लक्षित विकास दर था वो 4.5% था और वास्तविक विकास दर 4.27% था। द्वितीय पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य समाजवादी समाज की स्थापना करना था। यह भी इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए।
इसकी स्क्रीनशॉट भी करते चलेगा, क्योंकि मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, जहाँ जरूरत पड़ेगी वहाँ आपको काम आएगा, लेकिन स्क्रीनशॉट अगर आपके पास रहेगा तो ये नोट्स भी आपके पूरा पूरा काम आ जाएगा। हम और आगे देखते हैं तो तीसरी जो पंचवर्षीय योजना थी इसके बारे में भी हम लोग ध्यान से पढ़ेंगे और जानेंगे, चीज़ों को समझेंगे। ये 1961 से 66 तक थी, मतलब तीनों एकदम क्रम से थी, 51 से 56, 56 से 61 और 61 से 66। तीसरी पंचवर्षीय योजना कृषि और उद्योग वृद्धि पर जोर दिया गया, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे कि इस तीसरी पंचवर्षीय योजना में भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की मृत्यु भी होती है। तो तीसरी पंचवर्षीय योजना में कृषि और उद्योग की वृद्धि पर जोर दिया गया। इसी में पाकिस्तान से युद्ध भी होता है, ठीक है, चीन से भी होता है। इसे गाडगिल योजना के नाम से जानते हैं, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। माने तीसरी पंचवर्षीय योजना को गाडगिल योजना के नाम से भी जाना जाता है। इस योजना का जो उद्देश्य था, इस योजना का उद्देश्य राष्ट्रीय आय व कृषि उत्पादन में 30% तक वृद्धि करना था। इस योजना का जो उद्देश्य था राष्ट्रीय एवं कृषि उत्पादन में 30% तक की वृद्धि करना था, इसलिए यह आप सभी के लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। लेकिन 1962 में चीन और 65 में पाकिस्तान के साथ युद्ध, खराब मौसम के कारण भारत अपना यह लक्ष्य हासिल नहीं कर पाया था। यह भी पूछा जाता है आपके परीक्षाओं में। इस पंचवर्षीय योजना में कौन कौन भारत के प्रधानमंत्री बने? मेरा आपसे सवाल है, तीसरी पंचवर्षीय योजना ने भारत को कितने प्रधानमंत्री दिए? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा कितने कार्यवाहक प्रधानमंत्री दिए। इसका भी जवाब इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करके आपको देना है। अगर आप सीरीज को पढ़ रहे हैं और आप चाहते हैं आपकी बार एक सेट हमारा का सपना पूरा हो, तो भारतीय अर्थव्यवस्था की सीरीज में आपका जवाब भी अहम है। इस योजना की लक्षित विकास दर 5.6% थी, लेकिन वास्तविक वृद्धि दर 2.4% थी। लक्ष्य तो 5.6 का था, लेकिन जो वास्तविक वृद्धि दर थी वो 2.4% थी। हम और आगे बढ़ते हैं आपके साथ। हमने देखा प्लान हॉलिडे, मतलब अब यहाँ पे क्या होता है, प्लान हॉलिडे हो जाता है, माने एक एक वर्ष की योजनाएं आती हैं और तीन पंचवर्षीय योजना क्रम से चलती है, उसके बाद योजनाएं डिस्टर्ब हो जाती हैं। <clears throat> Disturb होने के कारण 3 वर्ष की अलग अलग योजनाएं आती हैं, जिन्हें हम प्लान हॉलिडे के नाम से जानते हैं। यूं कह सकते हैं कि 1966 से 67, फिर ये 1967 से 68 हो जाएगा, ठीक है, फिर ये 1968 से 69, इसे प्लान हॉलिडे घोषित किया गया। इसमें कारण क्या था? इस तीसरी योजना की विफलता, भारत और पाकिस्तान के बीच हुए बड़े युद्ध के कारण सरकार ने प्लान हॉलिडे घोषित करने के लिए उनकी मजबूरी हो गई। इस अवधि के दौरान 3 वार्षिक योजनाएं तैयार की गई, जो आपको क्रम से यहाँ पर पढ़ने और देखने को मिल रहा है। कृषि, इसकी संबद्ध गतिविधियों और औद्योगिक क्षेत्र के समान प्राथमिकताएं दी गई थी। तो आप चाहें तो इसके स्क्रीनशॉट भी अपने पास सुरक्षित रख सकते हैं। एक सवाल पूछा जाता है, जय जवान जय किसान, जय जवान जय किसान, ये किस पंचवर्षीय योजना में नारा दिया गया?
यह किस पंचवर्षीय योजना में यह नारा दिया गया? जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं कमेंट सेक्शन में जाएंगे और कमेंट करके जवाब जरूर देंगे और कॉपी कलम पे नोट्स बना रहे होंगे, साथ ही साथ E-Learning with Durgesh के तो नोट्स भी बनाते चलेंगे, क्योंकि मेरे द्वारा सभी क्लासेज आपके लिए निःशुल्क देश हित में राष्ट्रहित में उपलब्ध है। और पूरी जो सीरीज है वो E-Learning with Durgesh app पर भी जाकर आप पढ़ सकते हैं, या और यूट्यूब चैनल है super with Durgesh sir, study with Durgesh sir, उन चैनलों को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा। इसको भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपकी मर्जी करे तो। चौथी पंचवर्षीय योजना 1969 से लेकर 74 तक था। इस योजना में कृषि विकास, भारत में हरित क्रांति पर जोर दिया गया। अब यह जो था 1969 से लेकर 74 तक था। ये चौथी पंचवर्षीय योजना यहाँ पे डिस्टर्ब हो जाती है 69 से लेकर 74 तक, माने 51 से 56, 56 से 61, 61 से 66, फिर 3 प्लान हॉलीडे होता है, एक वर्षीय योजनाएं होती है, फिर चौथी पंचवर्षीय योजना जो होती है 69 से लेकर 74 तक चलती है। अब इसमें 14 बड़े बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया, किसके द्वारा? उससे प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी थी। तो 14 बड़े बैंकों का राष्ट्रीयकरण जो किया गया वो चौथी पंचवर्षीय योजना में किया गया। यह भी सवाल आपकी परीक्षा में पूछा जाता है। इस योजना की जो लक्ष्य वृद्धि दर थी वो 5.6% थी, लेकिन वास्तविक वृद्धि दर जो थी वो 3.339% थी। आप लोग चाहें इसकी पूरी स्क्रीनशॉट अपने पास सुरक्षित रख सकते हैं। वैसे हम इस वीडियो के और आगे चलते हैं आपके साथ। अब है पांचवी पंचवर्षीय योजना, यहाँ बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे कई परीक्षाओं में इसके बारे में पूछा गया। पूछा जाता है गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया? तो गरीबी हटाओ और न्याय पर जोर दिया गया किस पांचवी पंचवर्षीय योजना में, जिसका कार्यकाल 1974 से लेकर 78 तक था। ये 4 वर्ष का था, क्योंकि एक वर्ष पहले ही सरकार ने आपातकाल खत्म करने के बाद चुनाव करा लिया था, इसलिए यह एकमात्र ऐसी पंचवर्षीय योजना थी जो केवल 4 वर्ष तक ही थी। यह परीक्षा में पूछा जाता है और मैं चाहूंगा आप इसकी स्क्रीनशॉट अपने पास जरूर से जरूर रख लीजिएगा। इस योजना के तहत रोजगार को बढ़ावा, मुद्रास्फीति की जांच, गरीबी उन्मूलन। जी हाँ, इस योजना के तहत रोजगार को बढ़ावा, मुद्रास्फीति की जांच, गरीबी उन्मूलन माने गरीबी हटाओ और न्याय पर जोर दिया। इस योजना का जो मसौदा था, इस मतलब योजना का मसौदा प्रमुख राजनयिक डीपी धर द्वारा तैयार किया गया था। यह कृषि उत्पादन और रक्षा में आत्मनिर्भरता पर केंद्रित था। भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्रणाली की शुरुआत यहीं से होती है, इसी पंचवर्षीय योजना से। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। देखिए, इस योजना के तहत रोजगार बढ़ाना, मुद्रास्फीति की जांच, गरीबी उन्मूलन, यह भी इंपॉर्टेंट है। मैं आपको पहले ही बता दिया कि पूछा जाता है। न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम यहीं पर इसी योजना में, पांचवी पंचवर्षीय योजना में ही लॉन्च किया गया। जनता पार्टी की सरकार आते ही इस योजना को चौथे वर्ष में ही समाप्त कर दिया गया, यानी ये 1978 इसकी लक्षित वृद्धि दर जो थी 79 से 78 में ही 4.4% थी और वास्तविक वृद्धि दर जो थी वो 4.4% थी।
जनता दल की सरकार पहले भारत के आज़ाद होने के बाद पहली गैर कांग्रेसी सरकार बनी थी, जनता दल की सरकार, जिसके प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई हुए थे। आप चाहें तो इसकी स्क्रीनशॉट अपने पास रख लें। वैसे हम और आगे चलते हैं। पूरी नोट्स भी आप घर बैठे प्राप्त कर सकते हैं और घर बैठे अगर आप नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं, इसकी PDF notes प्राप्त करना चाहते हैं, E-Learning with Durgesh इस नंबर पर आप कॉल या व्हाट्सएप कर कर आप जानकारी ले सकते हैं। अब रोलिंग प्लान क्या था? अब 2 साल के लिए जनता दल सरकार जो बनती है 5 साल के लिए, लेकिन 2 साल में ही गिर जाती है, तो उनके जो प्लान थे उसे रोलिंग प्लान के नाम से जाना जाता है। कारण यह है कि इन्होंने जो बनाया वो 1978 से लेकर 83 के लिए, लेकिन जिनकी सरकार थी वो 1978 से लेकर 80 तक ही थी। ये 2 साल तक ही सरकार थी। फिर सरकार गिर जाती है और जब सरकार गिर जाती है तो फिर पंचवर्षीय योजना को तो वहीं बंद करके फिर पंचवर्षीय योजना का एक नया अध्याय खोला जाएगा। यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि जनता पार्टी की सरकार ने पांचवी पंचवर्षीय योजना को खारिज कर दिया और नई छठी पंचवर्षीय योजना 1978 से लेकर 1983 पेश की। इसके बाद राष्ट्रीय कांग्रेस ने सरकार 1980 में सत्ता में, मतलब उसके बाद सरकार गिर जाती है, चुनाव होती है, फिर 1980 में सत्ता में फिर से कांग्रेस आती है और फिर आने के बाद इस योजना को फिर से खारिज कर दिया और एक नई छठी पंचवर्षीय योजना आई। माने छठी पंचवर्षीय योजना 2 बार बनती है। मेरा सवाल आप लोग ध्यान से सुनिएगा और सभी साथी मित्र इस प्रश्न का जवाब इस कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर दीजिएगा। मतलब अब हमने और आपने ये देख लिया, अब यहाँ पर एक छठी पंचवर्षीय योजना आती है। तो जो छठी पंचवर्षीय योजना थी बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही अहम चीजें हैं। आपको ध्यान से अगर दिमाग लगाएंगे तो सारा कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। मतलब यहाँ पर आपने समझ लिया कि अब छठी पंचवर्षीय योजना 2 बार आती है, एक बार जनता दल आती है, उसे कांग्रेस खारिज कर देती है, फिर नई पंचवर्षीय योजना चलती है जिसको आगे हम लोग पढ़ेंगे। तो पहली वाली योजना रोलिंग योजना के नाम से जानी जाती है। इसे पहली वाली योजना को रोलिंग योजना कहते हैं। रोलिंग प्लान की अवधारणा गुल्लार मेडल द्वारा बनाई गई थी। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोग चाहें आप इसे स्क्रीनशॉट कर लें या इसकी नोट्स भी बनाते चले। ये ऐसी बेहतरीन notes E-Learning with Durgesh की आपको मिलेगी। हम इसी के साथ और आगे चलते हैं और आप चाहें तथ्यों को अपने पास सुरक्षित रखते चलें। अब यहाँ से छठी पंचवर्षीय योजना, मतलब यह पंचवर्षीय योजना 2 बार लागू होती है। अब यहाँ पे देखेंगे इस पंचवर्षीय योजना से आर्थिक उदारीकरण की शुरुआत, माने इस पंचवर्षीय योजना से ही आर्थिक उदारीकरण की शुरुआत हुई। यह योजना बुनियादी ढांचे में बदलाव, यह योजना जो थी यह बुनियादी ढांचे में बदलाव वह कृषि पर समान रूप से केंद्रित थी। माने यह जो योजना है बुनियादी ढांचे में बदलाव वह कृषि पर समान रूप से केंद्रित थी। इंपॉर्टेंट है बुनियादी ढांचे और कृषि पर। छठी पंचवर्षीय योजना भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए एक बड़ी सफलता थी, याद रखिएगा। इसकी लक्षित दर 5.29 थी, लेकिन वास्तविक दर लक्षित से भी ज्यादा थी, 5.4% थी। यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आप लोग वीडियो को शेयर कर दीजिए, लाइक नहीं किया तो लाइक करिए, लेकिन वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करिए, लोगों तक पहुंचाइए। कर भला तो हो भला।
आगे हमने देखा सातवीं पंचवर्षीय योजना, ये 1985 से लेकर 90 तक था। अब एकदम क्रम से फिर चलना शुरू होगा, फिर डिस्टर्ब होने वाला है। हाँ, अभी देखिएगा कहाँ। इस पंचवर्षीय योजना का जो मुख्य उद्देश्य आर्थिक व अनाज की उत्पादकता में वृद्धि के साथ साथ रोजगार के अवसर पैदा करना था। सातवीं पंचवर्षीय योजना थी 85 से लेकर 90, 1985 से 90 तक था। इस योजना के तहत 1989 में जवाहर रोजगार योजना लॉन्च की गई। यह योजना सफल रही तथा इसका लक्षित वृद्धि दर 5% और वास्तविक वृद्धि दर 6.1% था। यह भी इंपॉर्टेंट है। 1989 में जवाहर रोजगार योजना लॉन्च की गई थी। ठीक है, इसकी स्क्रीनशॉट भी आप अपने पास रख लीजिएगा। और आगे बढ़ते हैं, वार्षिक योजनाएं। अब यहाँ से फिर योजनाएं डिस्टर्ब हो जाती हैं। अब हमने देखा कि यहाँ पे 85 90 तक थी, लेकिन यहाँ पे क्या होता है, राजनीतिक अस्थिरता के कारण इस अवधि के दौरान कोई पंचवर्षीय योजना लागू नहीं की गई। 1990 और 92 के बीच सिर्फ वार्षिक योजना ही लागू की गई। क्या की गई? वार्षिक योजना ही लागू की गई। अब यहाँ पे देखा जाए तो यूं समझ लेते हैं 1990 से 91 और 1991 से 92। ठीक है, तो हमने यहाँ पे देखा कि यहाँ पे प्रधानमंत्री राजीव गांधी की हत्या भी होती है, इसको लेकर हम लोग आगे बात करेंगे। 1991 में यहाँ देखिए 1990 और 92 के बीच अवधि के लिए सिर्फ वार्षिक योजनाएं चलाई गई दो, पहला और दूसरा। 1991 भारत को विदेशी मुद्रा भंडार के संकट का सामना करना पड़ा। उस वक्त केवल अमेरिकी डॉलर के भंडार देश के पास बचे थे, केवल कई अरब था, यहाँ पे ये मेंशन नहीं हो पाया है। उस समय डॉक्टर मनमोहन सिंह मुक्त बाजार सुधार को लॉन्च किया, जिससे लगभग राष्ट्र को दिवालिया होने से कगार से वापस लाए। यही भारत में निजीकरण उदारीकरण की शुरुआत हुई। परीक्षा में पूछा जाता है भारत में उदारीकरण कब हुआ, निजीकरण कब शुरुआत हुई, तो याद रखिएगा इस प्रश्न का उत्तर होगा 1991। इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? 1991 उदारीकरण शुरू होता है, यहीं से निजीकरण का दौर शुरू होता है। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आप सभी लोग इसे पढ़िए, इसे जानते रहिएगा और फिर भी कोई प्रश्न हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर पूछिएगा। आगे हम देखते हैं आठवीं पंचवर्षीय योजना 1992 से लेकर 97 तक। ठीक, वहां 2 साल थी, एक वर्षीय, ठीक है, यहाँ पे क्या थी, एक वर्षीय प्लान थी, वार्षिक योजना हो गई। अब यहाँ से 92, अब यहाँ से लेकर अनवरत एकदम क्रम से चलेगा, अब बीच में डिस्टर्ब नहीं होगा। अब हमने देखा कि आठवीं पंचवर्षीय योजना का जो समय था 1992 से 97 तक था, 5 वर्षों के लिए। इस योजना में उद्योग के आधुनिकीकरण की दिशा में काम किया। इस योजना का मुख्य उद्देश्य जनसंख्या वृद्धि पर नियंत्रण, गरीबी में कमी, रोजगार के अवसर पैदा करना, बुनियादी ढांचे को मजबूत करना। माने आठवीं पंचवर्षीय योजना में ये सारी चीजें थी। उद्योगों के आधुनिकीकरण की दिशा पर काम किया गया, ये इंपॉर्टेंट है।
यहाँ भी इंपॉर्टेंट है, माने जनसंख्या वृद्धि पर नियंत्रण, गरीबी में कमी, रोजगार के अवसर पैदा करना, बुनियादी ढांचे को मजबूत करना। इस योजना का लक्षित वृद्धि दर 5.6% था और वास्तविक वृद्धि दर 6.89% थी। इसके बाद नौवीं पंचवर्षीय योजना आती है 1997 से लेकर 2002 तक। इस पंचवर्षीय योजना में पर्याप्त रोजगार के अवसर प्रदान पैदा करने, गरीबी कम करने, कृषि उत्पादकता में बढ़ोतरी के साथ साथ ग्रामीण विकास को प्राथमिकता दी गई। इसके अलावा न्याय व समानता के साथ विकास पर भी जोर दिया गया। आप लोग इसकी स्क्रीनशॉट अपने पास सुरक्षित रख लें। स्थिर कीमतों के माध्यम से अर्थव्यवस्था के विकास दर में तेजी लाई गई। नौवीं पंचवर्षीय योजना की बात है, सभी लोगों को भोजन व पोषण सुनिश्चित कराना, जनसंख्या पर नियंत्रण करना। इस योजना की लक्षित वृद्धि दर 6.5% थी, लेकिन वास्तव में 5.4% ही थी। अब पढ़ेंगे 10वीं पंचवर्षीय योजना जो 2002 से लेकर 2007 तक थी। 10वीं पंचवर्षीय योजना 2002 से 7 में जीडीपी वृद्धि दर 7.7% रही। इस योजना का उद्देश्य देश में गरीबी और बेरोजगारी समाप्त करना, अगले 10 वर्षों में प्रति व्यक्ति आय दोगुनी करना था। बहुत ही इंपॉर्टेंट। देश में गरीबी बेरोजगारी समाप्त करना तथा अगले 10 वर्षों में प्रति व्यक्ति आय दोगुना करना था। 10वीं पंचवर्षीय योजना में दोगुना करने की बात की जाती है, जो 2002 से लेकर 2007 तक था। आप चाहें तो इसको स्क्रीनशॉट रख लें या आप इसे याद कर लें, ठीक है। योजना के दौरान प्रतिवर्ष 7.5 अरब डॉलर के प्रत्यक्ष विदेशी निवेश का लक्ष्य रखा गया, FDI। ठीक है, आप लोग भी चाहें तो इसे सुरक्षित रख सकते हैं। आगे बढ़े 10वीं पंचवर्षीय योजना में। अब इसमें क्या था, योजना अवधि में 5 करोड़ रोजगार अवसर सृजित सहित साक्षरता, शिशु मृत्यु दर, वन विकास के बड़े लक्ष्य रखे गए। 10वीं पंचवर्षीय योजना के इस लिहाज से भी उल्लेखनीय माना जा सकता है कि भारत उक्त प्रतिशत से अधिक वृद्धि दर यानी ग्रोथ रेट की पटरी पर आ गया। इस योजना में 7.7% की औसत सालाना वृद्धि दर अब तक की किसी योजना में सर्वोच्च वृद्धि दर थी। यह आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। लक्षित वृद्धि दर 8.19% थी और वास्तविक वृद्धि दर 7.3% थी। चाहे तो आप इसे रख लीजिए या नोट्स बना रहे तो ठीक है। अब 11वीं पंचवर्षीय योजना की हम बात करते हैं। 11वीं पंचवर्षीय योजना में क्या है, ये 2007 से लेकर 12 तक था। अब ये भी 5 वर्ष के लिए था। इस योजना का जो मुख्य लक्ष्य था, सकल घरेलू उत्पाद वृद्धि को 89% बढ़ाकर 10% तक करना, मतलब 100% तक करना, यहाँ पे 10 आ गया, 100% करना था। 12वीं योजना में इसे 10% बना रखना ताकि 2000 तो 100% बना रखना, ये 100%, इसको 100% कर लीजिएगा, ठीक है। आगे अगर हम देखेंगे, राजीव गांधी स्वास्थ्य योजना शुरुआत की गई, 70 लाख नए रोजगार के अवसर पैदा किए गए, शिक्षित बेरोजगारी को 5% से कम करना था, 5% से कम शिक्षित बेरोजगारी को कम किया गया।
5% से अधिक वनावरण में वृद्धि की गई। 10 से 6 वर्ष की आयु तक के बच्चों को लिंगानुपात की दर 2011 935 करना था, इसे 2016-17 तक इजाफा करते हुए 950 तक पहुंचाना था। ये 11वीं पंचवर्षीय योजना 2007 से लेकर 12 तक थी। अब यहीं से देखिए, अब यहां से 12 से लेकर 17 तक इस पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य तेजी से अधिक समावेशी और सतत विकास के उद्देश्य के साथ 8.2% की वृद्धि हासिल करना था। इसका उद्देश्य कृषि में 4% की वृद्धि हासिल करना और गरीबी को 10% तक कम करना था। स्वास्थ्य, शिक्षा, कौशल विकास, पर्यावरण, प्राकृतिक संसाधन, आधारभूत संरचना का विकास का योजना का मुख्य केंद्र रहा। और यह भारत की अंतिम पंचवर्षीय योजना थी, 12वीं पंचवर्षीय योजना। इसके बाद इस पंचवर्षीय योजना को समाप्त करके एक नया नाम दिया गया। कमेंट करके बताइएगा कौन सा नया नाम आया। जी हाँ, भारत में कुल 12 पंचवर्षीय योजनाएं थी। अंतिम पंचवर्षीय योजना जो थी उसका समय था 2012 से लेकर 2017 तक। उसके बाद पंचवर्षीय योजना का इतिहास इति हो जाता है, खत्म हो जाता है, अंत हो जाता है और फिर से नए रूप में नए भारत के लिए योजना आयोग की जगह नीति आयोग का गठन किया जाता है। किसका? नीति आयोग का गठन किया जाता है, जिसका फुल फॉर्म है National Institute for Transforming India. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग चाहें तो इसे रट लीजिए, याद कर लीजिएगा, ठीक है। National Institute for Transforming India. केंद्र सरकार ने योजना आयोग के स्थान पर 1 जनवरी 2015 को, बहुत इंपॉर्टेंट है, नीति आयोग की स्थापना की। नीति आयोग योजना आयोग के विपरीत एक थिंक टैंक या फोरम की तरह कार्य करेगा, जिसने 5 साल की योजनाओं को लागू किया और आर्थिक लक्ष्य निर्धारित करने के लिए संसाधनों को आवंटित किया करेगा। नीति आयोग की परिषद में भारत के 29 राज्य, 7 केंद्र शासित प्रदेशों, मतलब अब जिस समय था उस समय 29 और 7 थे, आज की बात करें तो 28 और 8 है। आज की बात करें, आज माने वर्तमान। मुख्य कार्यकारी अधिकारी, एक डिप्टी चेयरमैन, विशेषज्ञों की टीम रहेगी जो सीधे प्रधानमंत्री संपर्क करेगी, जो नीति आयोग के अध्यक्ष हैं। नीति आयोग के अध्यक्ष, योजना आयोग के अध्यक्ष प्रधानमंत्री ही होगा हमेशा। योजना आयोग नीति आयोग के विपरीत राष्ट्रीय विकास परिषद की रिपोर्ट करता था। योजना आयोग नीति आयोग के विपरीत राष्ट्रीय विकास परिषद को रिपोर्ट करता था। यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ तक किसी कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई प्रश्न हो कमेंट करके पूछ सकते हैं, ताकि हम आपके एक एक टॉपिक तरफ आगे लेके चलें। नीति आयोग और योजना आयोग में सबसे बड़ा अंतर यह है, योजना आयोग प्रत्येक राज्य के लिए बीच सामान्य दृष्टिकोण था, वह सभी शक्तियां केंद्रीकृत थी। नीति आयोग ने जमीनी स्तर पर कार्य करने का निर्णय लिया, वहीं राज्यों की भागीदारी भी बढ़ाई गई। तो योजना आयोग, नीति आयोग अगर आपको समझ में आया हो गया, पंचवर्षीय योजना अगर आपको पूरी तरह समझ में आ गया हो तो आप टेलीग्राम पर दुर्गेश सर सर्च करके E-Learning with Durgesh पर जुड़े रहिए, जहाँ पे सभी क्लास की लिंक, वीडियो आपको फ्री मिलती रहेगी। और अगर अभी तक आप E-Learning with Durgesh ऐप नहीं इंस्टॉल किए हैं तो आज ही E-Learning with Durgesh का ऐप आप लोग इंस्टॉल कर लीजिएगा जो प्ले स्टोर पर उपलब्ध है। आप चाहते हैं घर बैठे आपको सभी नोट्स मिल जाए, इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप करके आप सभी जानकारी नोट संबंधित ले सकते हैं। जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, सभी क्लासेस जनपद जौनपुर से आप सभी के लिए लाइव चल रही हैं। और उससे भी बड़ी बात यह है आप सभी के लिए, अगर आप चाहते हैं कि सभी क्लास की लिंक नोटिफिकेशन आपको व्हाट्सएप के भी माध्यम से मिलती रहे, तो आप इस नंबर पर व्हाट्सएप करके आप जुड़ सकते हैं। यहाँ पे सभी लोग जितने भी लोग हैं आप सब व्हाट्सएप करके इस नंबर से जुड़े रहेंगे, तो जो भी नोटिफिकेशन होगा आपको डे बाय डे आपको मिलती रहेगी। उम्मीद करते हैं आपको जो सारा कॉन्सेप्ट था, सारा प्रश्न का जवाब इस वीडियो में मिल गया। पंचवर्षीय योजना क्या थी, शुरुआत कब होती है, इसका अंत कब होता है, नीति आयोग क्या था, इसका क्या काम था, तो उन महत्वपूर्ण बिंदुओं को हम लोगों ने चर्चा कर लिया जहां जहां से आपके परीक्षा में सवाल पूछे जाते हैं। उम्मीद करते हैं सारा कॉन्सेप्ट, सारे सवालों के जवाब आपके क्लियर हो गए होंगे। फिर भी अगर आपके मन में कोई प्रश्न हो, कोई सवाल हो, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। और एक नया चैनल है स्टडी विद दुर्गेश सर, उसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा। उसके अलावा एक और चैनल है जैसे study with Durgesh sir, super TET with Durgesh sir, उस चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा। वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं E-Learning with Durgesh को फॉलो करिएगा, इंस्टाग्राम E-Learning with Durgesh. और अगर आपका कोई व्यक्तिगत सवाल हो तो E-Learning with Durgesh के इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करिएगा और अपने सभी मित्रों को शेयर जरूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाइएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा। अगर आपके कोई सवाल हो तो पूछेगा। इस सीरीज के बाद इसकी एमसीक्यू की सीरीज भी आपको मिल जाएगी, उसकी भी पीडीएफ आप इन नंबरों पर व्हाट्सएप करके प्राप्त कर सकते हैं, ताकि आप इसके एमसीक्यू को भी सॉल्व कर सकें इसकी थियरी पूरा पढ़ने के बाद। उम्मीद करते हैं आपको पूरा समझ में आ रहा होगा डे बाय डे। फिर मिलते हैं एक नए सेशन के साथ, एक नए वीडियो लेक्चर के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी को जय हिंद, जय भारत, thank you, bye bye, जय हिंद। शेयर जरूर करिएगा, ये आपकी जिम्मेदारी है, ताकि हम इसकी अगली वीडियो लेक्चर लेकर आएंगे, जब वो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएंगे। तब आगे हम लोग पढ़ेंगे गरीबी, रोजगार, बेरोजगारी, तो अगली वीडियो में हम लेकर आएंगे, लेकिन आप जब इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएंगे तब। Thank you.